I am sure आप सबने ये ऐड ज़रूर देखी होगी। 18 percent assured return on buying a property. अब assured returns in real estate को लेके काफ़ी सारा कंफ्यूजन है। कहीं पे यह सुनने मिलता है कि builder ने assured return के चेक रोक दिए और बायर्स परेशान घूम रहे हैं। कभी ये सुनने मिलता है कि SEBI ने इसको इलीगल डिक्लेयर कर दिया है और इसके ऊपर बैन लगा दिया है। लेकिन इसके बावजूद हर हफ्ते हम कहीं पे 12 परसेंट, कहीं पे 18 परसेंट assured return की ऐड देखते हैं और बहुत सारे होम बायर्स इसको देख के एक्साइट हो जाते हैं, इसको एक्सप्लोर करते हैं और ख़रीदते भी हैं। तो क्या ये assured return सच में कोई Scheme है या फिर एक बहुत बड़ा Scam है? आज हम इसी को एक्सप्लोर करेंगे। मैं डिस्कस करूंगा कि ये assured return एग्जैक्टली है क्या और काम कैसे करता है, इसकी शुरुआत कैसे हुई थी, SEBI का क्या कहना है इसके बारे में, RERA का क्या कहना है इसके बारे में, builders आज भी assured returns की Scheme कैसे चला रहे हैं एंड फाइनली हम जैसे property buyers के लिए क्या learnings हैं इससे। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। अब ये assured return एग्जैक्टली है क्या? सिंपल भाषा में जब एक builder एक property buyer को ये कमिट करता है कि जो भी पैसे property buyer property खरीदने के लिए दे रहा है उसके ऊपर builder उसे एक Fixed return देगा in addition to the property जो वो खरीद रहा है। जैसे कोई बैंक में जब आप पैसे जमा करते हो तो बैंक आपको उसके ऊपर एक Fixed return देता है, लेकिन फिर वो पैसे आपको वापस कर देता है। बट इस केस में आपको property भी मिलेगी और जो पैसे आपने दिए हैं उसके ऊपर Fixed return भी मिलेगा। अब यूजुअली ये रिटर्न होता है 12 से 18 परसेंट के बीच में और मेजरली ये ऑफर होता है on under construction property till the time of possession. मतलब जब तक वो property बन रही है तब तक builder उसके ऊपर आपको एक Fixed return देगा। उसके बाद जब ये property बन जाएगी तो वो Fixed return आना बंद हो जाएगा, बट property आपकी हो जाएगी। इसकी शुरुआत तो हुई थी commercial real estate से, लेकिन उसके बाद में ये रेसिडेंशियल real estate में भी ऑफर होने लगा। अब एक बार देखते हैं कि builder इसकी मार्केटिंग करते कैसे हैं और इसका पे आउट कैसे होता है। इसको मार्केट करने का सबसे सिंपलेस्ट फॉर्मेट है जब builder ये कमिट करता है कि वो आपको 12 या 18 परसेंट का Fixed return देगा per annum जब तक ये property रेडी नहीं हो जाती उस अमाउंट पे जो अमाउंट आपने builder को पे किया है। अब फॉर एग्जांपल आपने एक करोड़ रुपए की property खरीदी जिसमें से 50 लाख आपने अभी दिए हैं और 50 लाख आपको at the time of possession देना है और builder ने आपको 12 परसेंट का assured return कमिट किया है। तो builder आपको 50 लाख रुपए पे जो आपने अभी पे किए हैं उसके ऊपर 12 परसेंट का assured return हर साल देगा। मतलब इस केस में ये हो गया 6 लाख रुपए हर साल के, मतलब पचास हज़ार रुपये महीना। अब builder ये पचास हज़ार रुपये महीना आपको हर महीने आपके अकाउंट में क्रेडिट कर देगा, या फिर बहुत सारे लोग आपको पीडीसी दे देते हैं उतने साल के लिए जितने साल उनको लगता है कि ये बिल्डिंग को लगेंगे कंप्लीट होने में, मतलब दो साल तीन साल के वो पीडीसी आपको साइन करके दे देंगे। दूसरा तरीका इसको मार्केट करने का है जहां पे builder एक फिक्स्ड परसेंटेज कमिट ना करते हुए आपको एक फिक्स्ड लीज रेंट कमिट करेगा। मतलब वो ये बोल रहा है कि property अभी under construction है बट उस पर भी वो आपको हर महीने रेंट पे करेगा।
अब फॉर एग्जांपल आपने एक करोड़ रुपए में एक हज़ार स्क्वायर फीट की जगह खरीदी तो उस पर builder आपको कमिट कर रहा है कि वो आपको सौ रुपये हर महीने का रेंट पे करेगा till the time of possession. अब आप इसका कैलकुलेशन फिक्स्ड परसेंटेज टर्म्स में करो या फिर लीज रेंट के टर्म्स में, ये हमेशा जो रिटर्न्स हैं ये आपको 10 से 18 परसेंट के बीच में ही आएंगे। Assured return scheme की शुरुआत कैसे हुई और क्यों हुई? इसका स्टार्ट हुआ अंडर कंस्ट्रक्शन commercial property से। अब commercial property आदमी क्यों खरीदता है? फॉर टू रीजंस, अपना शॉप या ऑफिस खोलने के लिए या फिर एज एन investment कि वो इस property को रेंट पे चढ़ा देगा और उसे हर महीने की फिक्स्ड इनकम आएगी। अब दोनों ही केस में किसी को भी under construction property नहीं चाहिए और सबको ready to move in property चाहिए ताकि वो अपना ऑफिस तुरंत खोल सके या फिर उसको तुरंत रेंट से हर महीने फिक्स्ड इनकम आना शुरू हो जाए। अब builders ने अपने under construction projects की सेल्स बढ़ाने के लिए assured return scheme की शुरुआत की। अब इन्वेस्टर को अगर हर महीने फिक्स्ड इनकम आ रही है और अच्छी इनकम आ रही है तो उसे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो property under construction है या फिर रेडी टू मूव इन। अब सिमिलरली इस scheme को रेसिडेंशियल property में भी अप्लाई कर दिया गया, क्योंकि एक होम बायर को घर का रेंट पे करते हुए हर महीने होम लोन की ईएमआई पे करना बहुत ही मुश्किल काम था। तो builders ने अगेन अपना सेल्स पुश करने के लिए दो चीज़ें की। पहली, assured return scheme की शुरुआत की ताकि हर महीने होम लोन की ईएमआई एडजस्ट हो जाए, और दूसरा सबवेंशन scheme की शुरुआत की। अब सबवेंशन scheme के ऊपर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ कि वो किस तरह से काम करती है, वो अच्छी है या बुरी है, आप वो वीडियो भी जाके चेकआउट कर सकते हो। अब builders ने अपना सेल्स बढ़ाने के लिए एक और चीज़ की, उन्होंने assured return commit किया 12 से 18 परसेंट के बीच में ताकि लोग लोन लेके भी under construction property खरीद सकें। अब रेसिडेंशियल के केस में होम लोन का रेट होता है यूजुअली 7 से 10 परसेंट के बीच में और commercial property पे लोन का रेट होता है यूजुअली 9 से 12 परसेंट के बीच में। अगर assured return इससे ज़्यादा है तो under construction property खरीदने में भी फ़ायदा है। अब लोगों को ईएमआई का जो पैसा जा रहा है उससे ज़्यादा assured return से पैसा आ रहा है। और दूसरा, अगर आप under construction property खरीद रहे हो तो कैपिटल एप्रिसिएशन का भी फ़ायदा होगा जब वो property रेडी हो जाएगी। Assured return scheme को इंट्रोड्यूस किया फॉर टू रीजंस। सबसे पहले builders को अपनी under construction project की सेल्स बढ़ानी थी और दूसरा उनको लो कॉस्ट पे फंडिंग अरेंज करनी थी। अब real estate में यूजुअली 18 से 24 परसेंट के इंटरेस्ट रेट पे फंडिंग अरेंज होती है, वो भी तब जब builder का ट्रैक रिकॉर्ड बहुत अच्छा है और उसको लोन मिल सकता है। इससे तो बेटर ये है कि builder assured return commit करके बायर से डायरेक्टली फंडिंग अरेंज कर ले। और इन रियलिटी कोई भी builder अपनी जेब से पैसे नहीं देता, वो बेसिकली अपना सेलिंग प्राइस बढ़ा देता है, आप ही से वो पूरा पैसा कलेक्ट करता है और फिर आप ही को हर महीने दोबारा पे करता है। तो बेसिकली एक builder के लिए तो ये विन विन सिचुएशन थी और एक बायर को ऐसा लगता था कि ये scheme उसके लिए भी बहुत फ़ायदे की है।
अब assured return scheme अगर इतनी अच्छी थी तो SEBI ने इसके ऊपर बैन क्यों लगाया? अब as per SEBI assured return in real estate बहुत ज़्यादा अनरियलिस्टिक था फॉर टू रीजंस। सबसे पहला, जो ये इंटरेस्ट का अमाउंट कमिट हो रहा था ये परसेंटेज बहुत ज़्यादा था, और दूसरा ये पूरा पैसा अंडर कंस्ट्रक्शन property में इन्वेस्ट हो रहा था जहाँ पे इमीडिएटली कोई भी इनकम जनरेट नहीं हो रही थी। उसके बावजूद builders एक बहुत high percentage of return commit कर रहे थे। मोर ओवर 2016 तक बहुत सारे डेवलपर्स अपने assured return के पेमेंट पे डिफॉल्ट कर चुके थे और बहुत ज़्यादा बायर कंप्लेंट्स आ रही थी। इसलिए फाइनली SEBI ने इस पूरे Scheme को assured return in real estate को कलेक्टिव investment scheme में इंक्लूड कर लिया और ऐसी सारी स्कीम्स को Ponzi scheme डिक्लेयर कर दिया, मतलब फ्रॉड एंड इलीगल। अब RERA का क्या कहना है इसके बारे में? RERA बोलता है कि अगर आपको पता चलता है कि कोई builder assured return की Scheme लॉन्च कर रहा है तो आप उसके बारे में RERA को कंप्लेन कर सकते हो और RERA उसके अगेंस्ट एक्शन लेगा। लेकिन अगर आपने कहीं पे पैसे इन्वेस्ट कर दिए और उसके बाद में आप आके ये बोल रहे हो कि मुझे assured return के पैसे वापस नहीं मिल रहे, तो RERA आपकी कोई हेल्प नहीं करेगा। फॉर अ सिंपल रीज़न, जब SEBI ने इसको as a Ponzi scheme declare कर दिया था, एक फ्रॉड इलीगल Scheme डिक्लेयर कर दिया था, तो आपने इसके अंदर पैसे इन्वेस्ट क्यों किए? लेकिन अगर आपका केस 2016 के पहले का है, मतलब जब तक RERA फॉर्म नहीं हुआ था या जब तक SEBI ने इसको illegal scheme Ponzi scheme declare नहीं किया था, अगर उसके पहले का है तो आप डेफिनेटली RERA से हेल्प ले सकते हो। RERA आपके पैसे वापस दिलाने में आपको पूरी हेल्प करेगा। लेकिन अगर 2016 के बाद का केस है तो कोई हेल्प नहीं मिलेगी। ऐसे केस में आप NCLT या फिर सिविल कोर्ट में अप्लाई कर सकते हो। अब assured return scheme पे SEBI ने बैन लगा दिया है, RERA के भी रिस्ट्रिक्शंस है, उसके बावजूद हम इस Scheme पे बहुत सारी मार्केटिंग देखते हैं। तो builders एग्जैक्टली इसको यूज़ कर कैसे रहे हैं? अब इसके दो तरीके हैं। पहला, जहाँ पे आप देखते हो कि assured return की बहुत ज़्यादा मार्केटिंग हो रही है, अगर आप उस builder को मिलने जाओगे तो वो ये पूरे assured return का जो अमाउंट बन रहा है उसको एज अ डिस्काउंट पोर्ट्रे करेगा। मतलब let's assume आप एक करोड़ की property खरीद रहे हो और इस property को बनने में और एक साल लगेगा और builder आपको 12% का assured return कमिट कर रहा है। मतलब आप builder को एक करोड़ रुपए दोगे और builder आपको लाख रुपए हर महीने वापस करेगा एक साल तक, तो इस तरीके से आपको 12 लाख रुपए का आपका assured return वापस मिलेगा। तो builder क्या करता है, ये 12 लाख रुपए को एज अ डिस्काउंट पोर्ट्रे करेगा और वो ये बोलेगा कि मैं आपकी एक करोड़ की जो टोटल वैल्यू है उसमें से 12 लाख रुपए आपको अपफ्रंट डिस्काउंट कर देता हूँ, तो आपकी टोटल वैल्यू आ गई 88 लाख रुपीस पे। तो अब ये मार्केटिंग assured return पे क्यों कर रहा है, डायरेक्टली डिस्काउंट बोल के क्यों नहीं करता? क्योंकि लोगों को assured return सुनने में ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है और उसको इस तरीके से ज़्यादा लीड्स मिलती हैं, इसीलिए वो assured return पे ज़्यादा मार्केटिंग करता है। दूसरा केस है कि builders डिस्काउंट नहीं कर रहे, लेकिन अभी भी पुराने तरीके की तरह हर महीने पे आउट कर रहे हैं। अब ऐसे builders यूजुअली मार्केटिंग ज़्यादा नहीं करते, वो अपने वर्ड ऑफ माउथ और ब्रोकर नेटवर्क के थ्रू ये property को पुश करने की कोशिश करते हैं। अब इंडिया में SEBI की गाइडलाइंस, RERA की गाइडलाइंस को लेकर नॉलेज बहुत ही कम है, इसलिए लोगों को ये Scheme बहुत अट्रैक्टिव लगती है और लोग अभी भी फंस जाते हैं।
अब एज अ property buyer हमारे लिए क्या लेसन है? सबसे पहला जो मैं अपने बहुत सारे वीडियोस में ऑलरेडी बोल चुका हूँ कि अगर कोई builder बहुत ज़्यादा ऑफर या डिस्काउंट दे रहा है तो थोड़ा कॉशियसली आगे बढ़ो, उसके बारे में ढंग से इवेल्युएट कर लो, क्योंकि एक builder इतना ऑफर और डिस्काउंट सिर्फ दो ही केस में देगा। पहला, जब उसकी property बिक नहीं रही तब वो ये ऑफर्स देगा ताकि लोग डिस्काउंट के लालच में आके property खरीद लें, और दूसरा तब जब उसके पास वर्किंग कैपिटल का प्रॉब्लम है, उसके पास फंडिंग अरेंज नहीं हो पा रही, तभी वो ऐसे ऑफर्स देगा ताकि सेल्स थोड़े से फास्ट पेस पे हों, रेवेन्यू जनरेट हो और उसके कैश फ्लो का प्रॉब्लम सॉल्व हो। लेकिन मोर ओवर कोई भी अच्छा builder आपको बहुत ज़्यादा ऑफर या डिस्काउंट कभी नहीं देगा। दूसरी चीज़ पे बैन लगने के बाद में अगर आज की डेट में भी कोई builder assured return जैसी scheme लॉन्च कर रहा है, मतलब उसको कानून से कोई डर नहीं है, फ्यूचर में वो आपकी पेमेंट में भी डिफ़ॉल्ट करने से नहीं डरेगा। तीसरी चीज़, अगर आपने किसी ऐसी scheme में इन्वेस्ट किया और builder ने डिफ़ॉल्ट कर दिया और आपके पैसे टाइम से नहीं दिए, तो एक बहुत लंबी लीगल लड़ाई है, क्योंकि एज पर लॉ आपने भी क्राइम किया है एक ऐसी scheme में इन्वेस्ट करके जो इलीगल है। तो मेरी बहुत ही सिंपल सी एडवाइस है, ऐसी कोई भी scheme और ऐसे builder जो ऐसी scheme प्रमोट करते हैं उनसे थोड़ा सा बच के रहिए। I hope आपको आज का वीडियो इंटरेस्टिंग लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दो, एज यूजुअल अपने फ्रेंड्स, फैमिली, कलीग्स के साथ शेयर कर दो। और अगर आप real estate पे इसी तरीके से और नॉलेज गेन करना चाहते हो, एक स्मार्ट property buyer बनना चाहते हो, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं इसी तरीके से real estate पे वीडियोस बनाता रहूँगा। That's all for today. Signing off. I am Rohan Bhardwaj. Take care. Have fun.